से ही इतिहास के बारे में कोई ज्ञान है नहीं। कभी कहती हैं देश 2014 में आज़ाद हुआ, कभी कहती हैं देश के पहले प्रधानमंत्री सुभाष चंद्र बोस थे। तो उनको इतिहास के बारे में देश की और प्रदेश की तो दूर की बात है, अपनी पार्टी का इतिहास उनको मालूम नहीं है। देखिए, रजवाड़ा की जो वो बात कर रही हैं, उनको ये जानकारी नहीं है, क्योंकि उनको हिस्ट्री के बारे में तो वैसे ही इतिहास के बारे में कोई ज्ञान है नहीं। कभी कहती हैं देश 2014 में आज़ाद हुआ, कभी कहती हैं देश के पहले प्रधानमंत्री सुभाष चंद्र बोस थे। तो उनको इतिहास के बारे में देश की और प्रदेश की तो दूर की बात है, अपनी पार्टी का इतिहास उनको मालूम नहीं है। उनको ये नहीं पता कि भारतीय जनता पार्टी को जो बनाया गया, जो उसकी फाउंडिंग मेंबर थी, वो ग्वालियर स्टेट की राजमाता थी, जो एक राजशाही परिवार से आती थी। उनको ये नहीं पता कि आज के दिन में चाहे वो सिंधिया परि सिंधिया खानदान है, चाहे वो जयपुर है, चाहे वो उदयपुर है, चाहे वो मैसूर है, चाहे वो पटियाला है, चाहे वो कुल्लू है, चाहे वो ढोलपुर है, चाहे वो टेहरी गढ़वाल है, चाहे वो त्रिपुरा है, ऐसे अनेकों जो है पूर्व में रहे राज राजघराने हैं जिनके सदस्य आज भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। इसलिए वो इस तरीके का प्रचार यहाँ पर आकर करे तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी जो है मजाक की बात और कोई नहीं हो सकती है। इसलिए मैं उनको इस विषय पे कुछ कहना ही नहीं चाहता हूँ।
आजकल आपके एरिया में घूम रही है, जहाँ आपका पुश्तैनी वो है, वो कह रही है कि यहाँ का विकास तो कर नहीं पाए है, प्रदेश का विकास क्या करेंगे। खासतौर पर उन्होंने सराहन की बात की है कि यहाँ पे बाहर से पर्यटक आते हैं, उनको ठहरने के लिए जगह नहीं है, रोड की स्थिति अच्छी नहीं।
देखिए, उनको उस इलाके के बारे में कोई जानकारी नहीं है, कहाँ से वो इलाका उठकर आया है और क्या आज वो बना है। रामपुर बुशहर है, चाहे चाहे आनी का क्षेत्र है, चाहे किन्नौर का क्षेत्र है, जितने वहाँ पे सैकड़ों स्कूल्स खुले हैं, सड़कों का निर्माण हुआ है। हिमाचल में केवल दो इंजीनियरिंग कॉलेजेस है, एक इंजीनियरिंग कॉलेज कांगड़ा के अंदर है और दूसरा इंजीनियरिंग कॉलेज रामपुर में कोटली के अंदर जो है वो ज्योरी के अंदर है। हिमाचल वहाँ पे डिग्री कॉलेजेस है, आईटीआई, तीन आईटीआईज है, सड़कों का निर्माण वहाँ पर हुआ है। तो किस विकास की वो बात कर रही हैं? केवल लोगों को जाकर झूठे चीज़ें कहना, क्योंकि उनको खुद इसके बारे में कोई जानकारी है नहीं, इसलिए इस तरीके की भ्रांतियाँ फैलाने की कोशिश कर रही है। मगर हिमाचल के लोग और ख़ास करके हर क्षेत्र के लोग हमारे साथ, कांग्रेस पार्टी के साथ पूरी मजबूती के साथ खड़े हैं और उसका जवाब उनको चार तारीख को जिस दिन परिणाम आएगा उस दिन मिल जाएगा।